असलाम अलेकुम आदाप मैं हूं मोसिन और आप देखरें बीबियन नियूज आई ये शुरुबात करते हैं आज खबर नामे की और नजर डालते हैं हैडलाइन्स पर 15 अगस्ट को सीम रेवन 30 करेंगे सीता राम प्रोजेक्ट के तीन पंप हाउस का इफ्तिता वजिर आपाशी उत्मकुमार रेड़ी ने आज किया पंप हाउस का ट्रायल रन मरकजी वजीर किश्टरटी ने हैतरबाद राम नगर चौरस्टे पर किया तिरंगा राली का आखास तमाम लोगों को अपने घरों पर खामी पर्चम लहराने की किया पीरी सुपरिम कोट में कल 12 अगस्ट को होगी कविता की जमानत की दर्खास्त पर सुनवाई डिली शराग घोटाला मौमले में बेल मिलने के इमकान शमशबाद एरपोर्ट पर दुबाई से पहुँचे मुसाफर के पास से एक करोड से ज्यादा की खीमत का सोना जब डियाराई हैदरबाद जोन के अहलकारों की कारवाई मुसाफर जूते और बैक में छिपा कर लाया था 1390 गराम सोना एक रात में सोने की अंगोटी को डबल करने वाले धोंगी बाबाओं को परगी की अवाम ने पकड़ा फास फूर्ट सेंटर के मालिक की बरवक्त गोशियारी धुलाई के बाद धोंगी बाबाओं को कर दिया गया पुलीस के हवाले और अब खबरों की तफसील वजिर्याप पाशी उत्तम कुमार रेडी ने आज इतवार को भदरादरी कुत्ताकोड़म जिले में सीता राम लिफ्ट इरिगेशन प्रॉजेक्ट के ट्रायल्स के लिए पंप हाउस का स्विच आउन किया इस मौके पर उनके हमरार यासती प्रॉजेक्ट को अवली इंतरजी दी है बताया जा रहा है कि इस महां की पंदरा तारीख को सीम रेवन तरेटिक के हाथों प्रॉजेक्ट के तीन पंप हाउस का इफ्तिता किया जाएगा मरकजी वजीर जी किशन डेटी ने आज हिदरवाद के रामनगर चौरस्ते पर तीरंगा रैली का आगास किया इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए किशन डेटी ने आवाम से कहा कि वो मुल्क के इतिहात और खौमी सालमियत के हिफाज़त करें और नौजवानों को हिंदोस्तान की आजादी की लड़ाई की तारीख के बारे में बताएं किशन डेटी ने तेलगू अवाम से कहा कि वो सरगर्वी से तिरंगा यात्रा में हिस्सा रहे उन्होंने तमाम लोगों से कहा कि वो अपने घरों पर खौमी पर्चम लहराएं उन्होंने कहा कि भार्तिया जंता युवा मोर्चा पूरे मुल्क में तिरंगा राली और तिरंगा यात्रा निकालेगा बार्तिय जनता युवा मोर्चा वीविदा समाजीका सामस्तलु अंदर कलिसी योका हर्गर तिरंगा कारेक्रमों जयपरदशन चेडूं कोसम सन्ना आलु प्रारमी चारू अंदुलो बागंगाने बार्ते जन्ता योमोर चाद्वर्यमलो तेलंगान वेप्तंगा देश वेप्तंगा योक तिरंगा यात्रलु निर्वाइस्तावननम। इस संदर्भंगा मनका अंदर के तेलिसु। मनमु इटिवलेने डेब्बय समत्सरालु पूर्ते चेसकोनी मुंद्धि केल्थावननम। डेब्बय समत्सरालु स्वातंधर प्रणडग संदर्भंगा सुमारु 23 कोटल मंधि प्रजलु तम इल्लमीर जातिय पताकलु एगरवे यड़न दर्गिंदी। अदेश पूर्तितो प्रदान मंत्रिगारु प्रती जातिय स्वातंधर दिनोत्सम रोजु गुड इजातिय पताकलु एगरवे सेट्ट्वेंडी कारेक्रमं चेपट्टालानी पिल्पिनी वोड़न दर्गिंदी। अंदुलो बागंगाने बारत प्रभुत्तन तर्फना विविदा रास्त्र प्रभुत्त वाल तर्फना इजातिय पताकलु एगरवे सेट्ट्वेंडी कारेक्रमं कोनसागिस्तुन। अंदुलो बागंगाने इरोज़ु विविदा राजिके पाट्टिलु सामाजिक सवंस्तलु विद्यार्त योजन संगालु गोड इयोका मरी तिरंगा यात्रवल पेरुमिदा मोर्साइकिल यात्रलु गोड निर्वैस्तावनलु इदी देशमंता गोड जरुतावंदी। इंदु कांटे मनकु देश समक्रता समक्यता कापाडाल सिन्टु निर्वैस्तावनलु गोड इयोका तिरंगा यात्रलु जरुतावनलु इरोजु रेप यलोंडु गोड लरुताई। 15 तेदी कुड मरी अंतटर कुड यवका अंदर इनलमिदा कुड जात्यय पताकल एगरवे सेट्टु निर्वैस्तावनलु चालमंदी इरोजु प्रारम इन्चारु नेनु तेल्गु प्रजलंदरनु कुड कोर्तावननु 15 अगस्टु देशा स्वात्तंतर दिनोत्सवा सुपरिम कोड में कल पीर को बी अरेस एममलसी के कविता की जमानत की दर्खास्ट पर सुनवाई होगी जो फिलहाल दिल्ली शराब स्कैम केस के सलसले में तिहार जेल में हैं जस्टिस बी आर गवाई और जस्टिस के वी विश्वनातन पर मुश्टमिल दो जज़ों की बेंच इस मौमले पर समात करेगी वाज़ हो कि कविता को एंफोर्स्मेंट डारेक्टर रेट ने 15 मार्च और सी बी आई ने 11 अपरेल को गरफ़तार किया था तिलिंगन अरियसत में हालिया शदीद बारिशों की वज़िसे आदलाबाद जिले के आपशारों में दिलकश मनासर देखने को मिल रहे हैं सिया खुदरती तोर पर तखलीख करदा ने खुबसूरत मनासर देखकर मसरूर हो रहे हैं फितरत से महपत करने वाले लोग इन उंची पहाड़ियों के उपर से गिरने वाले पानी और आपशारों के दिलकश मनासर देखने को ने सिर्फ जिल अदलाबाद बलके करिम नगर, नजाबाद और वरंगल के सहरती इलावों के अलावा दीगर रियासतों से भी यहां आस तोर पर जिल अदलाबाद के पोचारा आपशार और कुंटाला आपशार में बारिश के मौसम में बहुत कुछ देखने को मिलता है। कुंटाला आपशार को रियासत की सबसे उंची आपशार के तोर पर पहचाना जाता है और इसे तलिंगाना के नागरा के नाम से भी जाना जाता है के सूफी नगर में वाखिय अरबन कस्तूर बागान्थी गल्स विद्याला की तालिबात बंदरों की कसरत से परशान है हर सुबा सैंक्डो बंदर स्कूल में खूमते हैं जिससे तालिबात में खौफ का माहल दिखा जा रहा है सुबा का नाश्टा करते वक्त खाना पकाने के दोरान बंदरों के घूमने से बावर्चियों और तालिबात को मुश्किलात पेश आ रही है तालिबात का कहना है के बंदर क्लास रूम में आकर किताबें भाड़ रहे हैं हॉस्टल में बंदरों के आजाने से उन्हें काफी मुश्किलात पेश आ रही हैं तालिबात ने अरबाब मजास से सिलसले में एकदामात की अपील की है कोठूरों इकद भाग कोठामस कोठामस क्रिवबध सेट माक्को ने अर्ची इसको अलाया? लगेज्ट चिंपेश आ इसकोरी मास पस्तूरों कोड चिंदरवा अंदरको पडेशाय माको वागा प्राबल्म हैं कोठीटों खवर नामे में फिला लेंगे एक ब्रेक मुलाखात होगी इस छोड़ी से ब्रेक के बाद था ब्रेक मुलाखात होगी इस छोड़ी ब्रेक बाद खबरनावे में आपका तुबारा खेर मगदे माई ये वड़ते मुजीद खबरों की जाने डिरॉक्टरीट ओफ रेविन्यू इंटिलिजन्स यानि डियार आई हैदरबाद जोन के अहलकारों ने शम्शाबाद एरपोर्ट पर एक मसाफिर से 1390 ग्राम सोनाज जिसकी मालियत एक करोड़ों पैसे ज्यादा बताई गई है बताया जा रहा है कि दुबई से आने वाला शक्स इसे स्मगल करने की कोशिश कर रहा था मखसूस इतला पर डियार आई हुकाम ने इस मुसाफिर को रोका और तलाश ली जिस पर उसके जूतों में ये सोना बैट 60 की दिफात के तहित कि रफ़तार कर लिया गया जबके मजीद तहकिखाद चारी है हैदरवाज शहर के गाजुला रामारम में एक खौफनाक सड़क हादिसा पेशाया पैदल जार है एक शक्स को तेज रफ़तार कार ने टक्कर मार दी जिस वज़े से उसकी मौखे पर ही मौत हो गई हादसे से मुतालिख वीडियो सेसी टीवी में रिकॉर्ट हो गया मतवफी की शनाख्त गोपी सेक्रिटी गाड के हैसियस से की गई है जीडिमेटर पुलीस ने कार चलाने वाले की शनाख्त तारिब इल्म मनीश के तोर पर की है जो इस हादसे के वाक्त कार चला रहा था पुलीस ने वाके की बचा, शराब कनाशा और तेजर रफतारी खरार देते हुए मुखदमा दर्च कर लिया है जबके मजीद तेखिखाद चारी है पिखरावा जिला परगी मंडल के नासकल गाउं के लोगों ने धोंगी साधूं को पकड़कर पुलीस के हवारे कर दिया जो एक फास फूड सेंटर के मालिक को एक रात में सोनी की एक अंगोटी को दो करने का तावा करते हुए धोका देने की कोशिश में थे तफसिलात के मताविक ढ़ोंगी बाबा लोग एक फास फूड सेंटर आए और खाना खाने के बाद पैसे पूछने पर फास फूड सेंटर के मालिक सिर्कात को कहने लगे के हम बाबा लोग हैं हम से पैसे नहीं पूछना चाहिए हम तुमें दूआ देंगे और तुम्हारा फैदा कराएंगे ये कहते हुए धोंगी बाबाओं ने मालिक के हाथ की सोने की अंगोटी को एक लोटे में रखवाया और फिर उस पर कपड़ा बान दिया और कहा कि इसे सुबा खोल कर देखन इसमें से दो अंगोठिया निकलेंगी इतने में स्रीकांत को शक हुआ और उसने लोटे को उनके सामने ही खोल दिया जिस पर उसमें से एक पत्थर निकला जिस पर वो उन्हें पकड़ने की कोशिश की फिर फासफूड सेंटर में मौझूद लोगों ने उन्हें पकड़ ल मुझे उस पड़ाम ऐग्शाभी टांपो जान है ने शाद internals Orange on your रैट केला स्रक्राइड तुन्दरीर थीकें लाग। कोछी हो नहीं सवामी जे अटेक्श नहीं से अच्छाभारतु तुम्हा लोगां कुछोब अझाया हां दोखे थी तो किया करें दौंजचाए दल पानी मे भोली नारोगे बाड के रस्षी बने तौन तारगत मार्वाने में पुदकाल दिया, इपर दिया मां सेंबो दिया को मुटकान जपीन नेरो नाक डवट चिन्थ ना उंकरमिस को अन्लेशी बद्धाल तुनियान अप्रश्ण लिए अभबान आलोस नगेशना उंकरम अन्लेशना वरंगल पुलीस कमिशनर अंबर किशोर जाने कल रात अचानक वरंगल रेलवे स्टेशन और बस टैंड का मौईना क्या इस मौकर पर उन्होंने रेलवे प्लाटफॉर्म पर मश्कूक अफरात के थैलों की तलाशिली और रेलवे स्टेशन पर खाने पिने के स्टॉल्स का भी मौईना किया दूसरी जानिब हनम कुड़ा बस स्टैंड और अतराफ के लॉजस का उन्होंने मौईना किया इस मौकर पर पुलीस के दिगर हुकाम और अमला मौजूद था झाल कर तो तेलिंगाने के जगतियाल शहर के मजाफाती इलाखे लिंगम पे ट्रेल डेस्टेशन में एक ठैरी हुई इसे ट्रेन की बोगीयों में कोईला मुन्तकिल किया जा रहा था स्टेशन मास्टर ने बोगीयों से धुआ उटता देख कर फायर ब्रिगेट को तलब किया फायर ब्रिगेट का अमल्या फौरी वहां पहुँचा और उसने आग पर खाबू पालिया इस हाथ से में पांच लाक रुपई का कोईला जल गया अदलवत की सरगरम तन्जीम बेस्ट फ्रेंड्स हेल्प वेलफेर सोसाइटी के जेरे हित्माम बंगारी उड़ा में वाके सरकारी स्कूल के हाथे में छोटे बच्चों और बड़ों के लिए आँखों के मुफ्त टिपी कैम्प का इनकाद किया गया इस मौके पर अब्दुल अजीज ने बताया कि डॉक्टर एन रेड़ी और डॉक्टर आदर्श रेड़ी के ताउन से जरूरत मंदों के लिए मेडिकल कैम्प मुनकित किया गया जिससे कई लोगों ने इस्तिफादा किया इस मौके पर रत्नईयां होस्पिटल के डॉक्टरों को बेस्ट फ्रेंड्स हेल्प वेलफेर सोसाइटी की जानेब से शॉल और गुलपोशी के जरिए तहनियत पेश की गई अंदर की नमस्काराम अप्रियर्टा निवेरुदा रेटिंग एन एडियर्टी पीडियाट्रिक स्रिटन्या चिल्वन्स नाइफ होस्पिटल मेर्दाजी जोक आदिलाबार इवालमें बेस्ट फ्रेंड हेल्प वेलफेर सोसाइटी तो कालसी इकड़ा बंगारी गुडाल बिडूGER मेर्व तो कुड़ मेर्यान वर्यापन किशावी पीमेर तो कि दोगीमेर िवर्की केंप मेर्यood, कंदीट चांड़ थे और, कांगी होग्ण, कलेबम कर दो कैन्योड मेर्स स्रिप्स्पूलक तो सब्सक्राइब कर दान्तों पाटने नेम चपालन कुंट नांटे इक पुड़नी सीजनल जवरालों विशत जवरालों सद्री दल्गु वीट गुरिंचे आवगाहना कल्पिंचानों इवाला पिल्लालों इन्फेक्शन्स की गुरिका कुंदा एतला कापाडाली वालान यानी अंडर की आवगाहना कल्पिंचानों लुकल हमने लुकल और पमांगारी हुड़ा इन्फेक्शन्स अवगाहना कापाड़ा इन्फेक्शन्स अवगाच टेनियुट नेस्ट स्वेश खेप्रिंचिछ कुक्षक्षच टूंस्यां के बिल्यगाःई इन्वेट्स टूक्षट्स अट्री यवेजित अ मैंने टीब पड़ोसी रियासत कनाटक के शहर भीदर के सुनी इद्गा इंतिजामी कमीटी का दूसरा सालाना इजलास जनरल बॉड़ी मीटिंग आज इद्गा के आहाते में मुनकित हुई जिसका आगास हाफज अब्दुलहकीम के तिलावत कलाम पाक से हुआ जबके हाजी फयास ने नात का नजराना पेश किया कमीटी सदर मुहमद जबात ने सभी का इस्तेखवाल किया सेकरेटरी सेयत मुबश्चीर अबू ने एजेंडे की रुदात सुनाई और उनकी दो साला मियाद में किये गए कामों के अलावा आइंदा के कामों की तफसिलात से आगा किया और पैसों की तफसिलात भी बताईए इसके बाद इसके अलावा इद्गा में जड़ी सीची टीवी टेकनालीजी के कैमरे नस्किये गए हैं जो हाई डेफिनेशन के कैमरे हैं इद्गा के सामने जो ड्रेन 20 साल से खदास्ता हलत में ती इसकी नए तामीर के लिए इद्गा कमिटी की कामियाम नुबाइंदा की पर जनाब रहीम खान साहब ने अपने फंड से वो ट्रेन का काम मुकम्मिल किया है अलहमद्दिल्ला इद्गा के अंदूनी हिस्से में आठ हाइमास्ट पोल के लिए क stepping Cक owners एक लेटर ऑगा वे इंशाला महिने के अंदर और वह भिंशाला अमल में आ जाएगा मलियाद कमिटी एद्गा कमिटी के जुम्रह 110 मलियात से उद्गा कमिटी की मुसेתब को startups के तमाम 110 मलिया कि इसके बाद मैं हमारे के मौकव पर उर्दू साहफियों को जो पेश की गई है मैं अब्दी दूला हुसनी साहब सब्सक्राइब जनाब यूसुफ रहिम साहब सब्सक्राइब अमीन नावाद साहब और अली मुद्दिन बंदानावाजी साहब को भी दिल के गहरायों इसके बाद जनाब अब्दुर्शीट खादिर साहब को हुकमत हिंद की तरफ से बद्माश्रीवार्द जनानिव से उनको भी मुबारक बाद पेश की जाती है इद का बीदर में इदें के मौके पर नमाजियों के लिए बहत्रीन इंतर्जामात और सहलेथ को महिया करना हमारी अबल जम्मदार्वें में शामिल है इन्शालला तमाम उमूर आप हज़ात के ताउन से अन्जाम लाया जाना जरूरी समझता हूं कि आज की तारीख में इदगा सुनी विदर के बैंक खातों में मौझू रखम कुछ यहों है उस्मान गंच इस्टेट बैंक आप इडिया के अंदर बाहतर लाग छेगे नो हजार एकसो बीस रुपिये पंजाब नाशनल बैंक में 35 लाग 38,037 रुपिये जुम्ला रखम एक करोड़ आठ लाग 34,177 रुपिये उसके बाद करनाटा का स्टेट बगबर्ट से जो पचास लाग का पहला फिस्त आई है उसको स्टेट बेंक आप इंडिया में जमां करें तो जुम्ला रखम एक करोड़ 58,004,177 रुपिये आज हमारे इस तारिख में हमरे पास मौजिदा अलंदला इदिया कमिटी बीदर और तमाम शेरियों की जानिब से जनाब रहीम खान साथ में मिल्ले और जनाब बीच्जेट जमीर रहीम खान साथ मिनिस्टर वर्पोर्ट और तमाम उन मुसलिम कॉंसलर को शुक्रिया रदा करती है जो हमारे इस ताउन में हमारे साथ दिये हैं आखिर में एक नज़र हेडलाइन्स पर 15 अगस्ट को सीम रेवन 30 करेंगे सीताराम प्रोजेक्ट के तीन पंप हाउस का इफ्तिता वजिर आपाशी उत्तम कुमार रेड़ी ने आज किया पंप हाउस का ट्रायल रन मरकजी वजीर किश्टरटी ने हैतरबाद राम नगर चौरस्ते पर किया तिरंगा राली का आखास तमाम लोगों को अपने घरों पर खामी पर्चम लहराने की किया पीरी सुप्रिम कोट में कल 12 अगस्ट को होगी कविता की जमानत की दर्खास्त पर सुनवाई दिली शराग घोटाला मौमले में बेल मिलने के इमकान शमशबाद एरपोर्ट पर दुबाई से पहुँचे मुसाफिर के पास से एक करोड से ज्यादा की खीमत का सोना जब डियाराई हैदरबाद जोन के अहलकारों की कारवाई मुसाफिर जूते और बैक में छिपा कर लाया था 1390 ग्राम सोना एक रात में सोने की अंगोटी को डबल करने वाले धोंगी बाबाओं को परगी की अवाम ने पकड़ा फास फूर्ट सेंटर के मालिक की बरवख्त गोशियारी धुलाई के बाद धोंगी बाबाओं को कर दिया गया पुलीस के हवाले खवे नामे में फिलाल बस इतना ही ताजा तरहीन अपडेट्स के लिए देखते रहिए बीपे न्यूस यूट्यूब और फेस्टूप कर मौजुद हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिए